मॉर्निंग चिल्ड्रंस सुप्रभात बच्चों। आज हम लोग पढ़ेंगे lesson three ding dong bell. तो सबसे पहले आइए हम लोग पढ़ते हैं इसको इंग्लिश में रीडिंग करते हैं। इसके बाद हम इसकी डिफ़िकल्ट वर्ड्स मीनिंग भी बताएँगे और इसके बाद इसका हिंदी अनुवाद बताएँगे और फिर इसके जो एक्सरसाइज दिए गए हैं एक्सरसाइज का अभ्यास कराएँगे। तो बच्चों सबसे पहले इसको रीडिंग करिए हमारे साथ। DING DONG BEL और बीच में हम इसकी मीनिंग भी बताते चलेंगे। Ding dong bell ding dong bell mean घंटी की जो टनटनाहट की आवाज़ होती है, घंटी की बजने की आवाज़ होती है। डिंग डोंग मीन होता है टनटनाहट और बेल मीन होती है घंटी। तो इसको बच्चों अपनी कॉपी पर, कॉपी में लिख, नोट करते चलो। डिंग डोंग मीन क्या होता है? डिंग डोंग एक साथ लिख लेना। डिंग डोंग मीन होता है टनटनाहट, यानी घंटी की आवाज़ या घंटी की आवाज़। बेल मीन घंटी या घंटा। इसके बाद ने ding dong bell bell mean क्या होता है? घंटी या घंटा हम कह सकते हैं। डिंग डोंग मीन टनटनाहट। Pussy's in the well, pussy's किसके लिए आया है? बिल्ली के लिए आया है, तो इसको हम pussy pussy cat pussy cat होता है। In the well, in mean में होता है, वेल मीन कुआँ होता है। Who put her in, put mean रखना होता है, इन मीन अंदर। लिटिल मीन थोड़ा, छोटा। लिटिल मीन क्या होता है बच्चों? छोटा, थोड़ा। टॉमी, टॉमी नाम है। थिन मीन पतला। Who pulled, who mean कौन, A W H O, who mean कौन। पुल्ड, पुल मीन वैसे तो खींचना होता है, पुल्ड मीन खींचा, हर मीन उसे, है, और आउट मीन बाहर। लाइट, हाँ, लिटिल, लिटिल मीन छोटा। टॉमी स्टाउट, स्टाउट मीन क्या होता है बच्चों? मजबूत। इसके पहले भी लेसन में हमने स्टाउट पढ़ाया था, केतली वाले में, इस टी पॉट में। इसके बाद है what a naughty boy was that. Naughty means शरारती होता है, नटखट होता है, और बॉय मीन लड़का, वाज मीन था, दैट मीन वह। टू ड्रॉन, ड्रॉन मीन क्या होता है? डुबाना। पुअर मीन बेचारा या बेचारी, गरीब भी होता है। पुअर मीन क्या होता है? गरीब भी होता है, यहाँ लेकिन यहाँ पर बेचारी बिल्ली के लिए आया है। पूसी कैट, कैट में बिल्ली। अब इसमें बच्चों ये वर्ड मीनिंग दी गई है, जो वर्ड मीनिंग हमने बताए हैं उसको आप उसमें से लिख लो, जो वर्ड मीनिंग इसमें से मिल जाए वो इसमें से आप लोग लिख लो। ये ने इसमें पुअर का नहीं दिया गया था तो हमने पुअर इसमें जोड़ दिया है बेचारी। वेल मीन क्या दिया है? कुआं। स्टाउट मीन मजबूत, नाटी मीन नटखट, थिन मीन पतला, पुल्ड मीन खींचना, ड्रॉन मीन डुबोना, डुबाना और पुअर मीन बेचारी। तो अगर नहीं पढ़ना पढ़ना अगर पढ़ने में कोई प्रॉब्लम हो रही तो वीडियो को रिपीट करके कई बार देख करके इसको पढ़ना बच्चों सीख सकते हो, सीखने की कोशिश कर सकते हो। इसके बाद अगली, अगला जो एक्सरसाइज में कुछ दिया गया है इसमें pick out rhyming word from the poem. अब बच्चों सबसे पहले तो आपको देखना है राइमिंग वर्ड होता क्या है। राइमिंग जो समान ध्वनि सूचक होता है, यानी जब हम उसको बोलेंगे, जैसे बेल, वेल, सेल, फेल, इस तरह से ये राइमिंग वर्ड हो जाएंगे। तो जैसे अब यहाँ पे देखिए ये बेल, अब बेल वेल, अब इसमें समान मात्रा है ना, तो इसमें समान ध्वनि सूचक है, यानी बेल वेल। और नेक्स्ट में आता है इन थिन, है मात्रा समान है ना, समान है ना, ध्वनि ध्वनि समान है, उच्चारण का समान हो रहा है। आउट स्टाउट, इसके बाद दैट का कैट। तो इस तरह से ये क्या हो जाएंगे, ये राइमिंग वर्ड्स हो जाएंगे। अब वही हमको इसमें भरना है एक्सरसाइज में। तो pick out rhyming words from the poem. Poem mean बच्चों क्या होता है, कविता, और राइमिंग मीन ध्वनि सूचक। तो हमें राइमिंग वर्ड्स भरना है, समान ध्वनि सूचक शब्द भरने हैं। तो इसमें बेल, बेल का वेल हो जाएगा, हमने बताया है, पोएम से भी देख के आप लोग लिख सकते हो। इन मीन इन, इन का राइमिंग वर्ड क्या हो जाएगा, थिन, और ध्वनि, ओ सॉरी, आउट का स्टाउट, और दैट का कैट। तो ये हो गया। इसके बाद ये आपको इसमें कलर it, तो कलर इसमें कलर कर डालो, जो भी कलर आपको अच्छा लगे, सबसे अच्छा कलर करके व्हाट्सएप पे इसको हमारे भेजना। तो ये आप इसको अच्छे से अच्छा बेल बनी हुई है और बेल को आपको कलर करना है, कई कलर्स का प्रयोग करना है इसमें। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।